बस्तर वासियों के लिए या यूँ कहें पूरे देशवासियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि दुनिया के टॉप 20 में शामिल हुआ है भारत का ये गाँव। विश्व पर्यटन में बस्तर ने अपनी अलग पहचान बना ली है। छत्तीसगढ़ के धुड़मारास गाँव को जगह मिल गई है। दुनिया के 20 बेहतरीन गाँव में शामिल धुड़मारास धुड़मारास की जीवन शैली से प्रभावित हुआ है संयुक्त राष्ट्र और संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने चयनित किया है। सीएम विष्णुदेव साय ने बस्तर प्रशासन को इसे लेकर बधाई भी दी है। तो देखिए, दुनिया के टॉप 20 में भारत का एक गाँव शामिल हुआ। विश्व पर्यटन में बस्तर ने अपनी अलग पहचान बना ली है और छत्तीसगढ़ के धुड़मारास गाँव को विश्व पर्यटन स्थल में जगह मिली है। इस खबर पर अधिक अपडेट के साथ हमारे सहयोगी संजय ठाकुर लाइव जुड़ गए हैं। संजय, विश्व पर्यटन की अगर हम बात करें तो इसमें बस्तर को जगह मिली है। जरा सोचिए, वो बस्तर जो नक्सलवाद का गढ़ माना जाता है, एक अलग पहचान बना ली है बस्तर ने। कितनी खुशखबरी है ये छत्तीसगढ़ वासियों के लिए और खासकर देशवासियों के लिए भी अगर हम बात करें तो।
देखिए प्रतिज्ञा, धुड़मारास गाँव जो है ये कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है। ये वही इलाका है जहाँ साल 2013 में 25 मई को झीरम घाटी हमला हुआ था, जिसमें कांग्रेस के कई बड़े नेता मारे गए थे। ये इलाका एक वक्त में नक्सली इस इलाके में काफ़ी हद तक जो है प्रभावित है। ये इलाका दहशत में समाये रहता था, लेकिन अब जो है नक्सली जैसे यहाँ से पीछे हटे, ये इलाका पर्यटन के क्षेत्र में बहुत ही तेजी से इलाका आगे बढ़ा। धुड़मारास गांव जो है यहाँ कांगेर और सबरी नदी बहती है और यहाँ ग्रामीणों द्वारा जो है बैम्बू राफ्टिंग कराई जाती है। इसके अलावा इको टूरिज्म कराया जाता है। ग्रामीणों का भी सरकार ने और पर्यटन विभाग ने धन्यवाद दिया है, उन्हें भी सराहा है कि यहाँ के आदिवासी जो हैं उन्होंने अपने गांव की संस्कृति को, अपने गांव की खूबसूरती को जो बाहरी पर्यटक हैं उनके लिए खोला और उन्हें इसे करीब से निहारने का मौका दिया। तो यही वजह है कि धुड़मारास गांव जो है इसे विश्व के टॉप 20 गांव में चुना गया है। और ये प्राकृतिक तौर पे, क्योंकि कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान का इलाका है, बहुत ही घना जंगल है, प्राकृतिक तौर पे ही बहुत खूबसूरत इलाका ये है। नदियां यहाँ से बहती है और नदियों जब घने जंगल के बीच से नदी बहती है तो इसके बीच जब बैम्बू राफ्टिंग कराई जाती है, कायाकिंग कराई जाती है, तो ये अपने आप में बहुत ही अद्भुत होता है। यही वजह है कि इस इलाके को इस बार जो विश्व पर्यटन के द्वारा जो है एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है और इसे राज्य सरकार ने भी, सीएम साय ने भी इस बात की सराहना की है। प्रतिज्ञा।
बिल्कुल, यहाँ की जीवन शैली की अगर बात कर ले तो संजय, यहाँ की जीवन शैली कैसी है? आखिर वहाँ के जो लोग हैं वो कैसे रहते हैं जिससे जिसकी वजह से संयुक्त राष्ट्र प्रभावित हुआ है?
देखिए, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत इलाका आता है, यहाँ आदिवासी बसते हैं और ये इलाका जो है, क्योंकि यहाँ बाहरी लोग का पहुँचना जो है पहले आसान नहीं था, क्योंकि रिजर्व फॉरेस्ट के इलाका है। ऐसे में ये बिल्कुल प्राकृतिक तौर पे रहते हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो नहीं सकते। तो जैसे ही आप इन जंगलों के अंदर जाते हैं तो यहाँ आप अपने आप को प्रकृति के भीतर पाते हैं और यही वजह है कि यहाँ बड़ी संख्या में पर्यटक जो है उन्होंने जाना शुरू किया है। जैसे ही पर्यटन विभाग ने, जैसे ही वन विभाग ने इसे पर्यटकों के लिए खोला और ग्रामीणों ने भी इसे हाथों हाथ लिया, ग्रामीणों ने भी इसे मौके की तरह देखा और अपनी संस्कृति से लोगों को रूबरू कराने की कोशिश की। यहाँ क्योंकि बिल्कुल आदिवासी माहौल आप देख पाएंगे, उनकी संस्कृति को आप छू पाएंगे। कई होम स्टे बने हुए हैं जहां आप रात को रुक सकते हैं, आदिवासियों का खाना खा सकते हैं, उनकी संस्कृति से जो है मुखातिब हो सकते हैं। तो ऐसे में ये जो इलाका है ये अपने आप में प्राकृतिक सौंदर्यता से घिरा हुआ इलाका है, आदिवासियों की संस्कृति से घिरा हुआ इलाका है और यही वजह है कि इसे इस स्तर पे सराहा जा रहा है। प्रतिज्ञा।
बिल्कुल संजय, तो कुल मिलाकर देखा जाए तो घुड़मरास गांव जो है वो प्रकृति की गोद में बसा हुआ है। यहाँ के लोग प्राकृतिक तरीके से रहते हैं, बिल्कुल नेचुरली तरीके से, और इसी वजह से संयुक्त राष्ट्र को ये जगह भा गई है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट के लिए।